सभी भारतीयों को मेरा नमस्कार। किताब घर का पिटारा, और आज किताब घर के पिटारे में दूसरी किताब है जो 20वीं शताब्दी की अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त पुस्तकों में से एक है। ये पुस्तक नहीं साथियों, अपितु बाबा साहब B R Ambedkar का वह भाषण है जो उन्होंने तैयार किया था, परंतु Hindu धर्म, ब्राह्मणी वर्ण धर्म की जाति भेदी व्यवस्था के कारण वह प्रस्तुत नहीं किया जा सका। विरासत है। बाबा साहब के द्वारा जो भाषण प्रस्तावित नहीं किया जा सका, उसी भाषण को आज हम प्रस्तुत कर रहे हैं। ब्राह्मण वर्ण धर्म के जाति भेद से मुक्ति, 15 मई 1936 at the 97 years of the memories. इस लेखन को लगभग 100 साल होने वाले हैं और 15 मई के इस अवसर पर मैं आपके साथ साझा करके जो उनके मूल चिंतन पर अज्ञान का पर्दा डाल दिया गया है उसको हटाने का कार्य कर रहा हूँ। जात पात तोड़क मंडल आर्य समाजियों के द्वारा पंजाब में लाहौर में 1922 में स्थापित किया गया था, जिसका शीर्षक जरूर जात पात तोड़क मंडल है। अब परंतु यह जात पात तोड़क मंडल जाति पाति व्यवस्था को तोड़ने वाली नहीं, अपितु मजबूत करने वाली या 4000 जातियों को 4 वर्णों में रूपांतरित करने वाली एक उच्च जाति के हिंदुओं की एजेंसी थी। साथियों, मई 1936 में इसी जात पात तोड़क मंडल के द्वारा एक सम्मेलन नेशनल कॉन्फ्रेंस आयोजित की जानी थी, जिसमें अध्यक्ष के रूप में बाबा साहब को निमंत्रण दिया गया, परंतु 12 दिसंबर 1935 को सचिव संतराम का पत्र और 12 अप्रैल 1936 को हर भगवान का पत्र, इन दोनों पत्रों को पढ़ने से साबित होता है कि बाबा साहब एक किसी जाति विशेष के थे, समुदाय विशेष के थे और जो कि उनके शास्त्रों के अनुसार अवर्ण्य थे, चार वर्णों से भी अलग थे, अछूत छेट, चांडाल, मलेच्छ और सबसे नीच और निम्न जाति के थे। और ये संभव नहीं था शास्त्रों के तहत कि द्विजों को अवर्ण्य लोगों का श्रोता बनना पड़े, और यही मूल कारण था जिसकी वजह से उन्होंने इस सम्मेलन को कैंसिल कर दिया। बाबा साहब का अध्यक्षीय उद्बोधन इसमें नहीं दिया जा सका। आर्य जाति के उच्च हिंदुओं के द्वारा विरोध किया गया। अंबेडकर के द्वारा तैयार भाषण का अंबेडकर ने प्रकाशन कराया और प्रकाशन के साथ ही लगभग 1500 प्रतियां बिक चुकी थी। इसका टाइटल था Annihilation of Caste 1936।
Speech prepared by doctor B R Ambedkar but not delivered. साथियों, इस पुस्तक के टाइटल को अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि इस पुस्तक के टाइटल में ही अपने आप में बाबा साहब की जो काबिलियत है और जो उच्च जाति के हिंदुओं की मानसिक दिवालियेपन की स्थिति है उस पर एक तमाचा है। जाति भेद का उच्छेद पुस्तक का मुख्य पृष्ठ कवर पृष्ठ पर लिखा हुआ है, owing to the cancellation of the conference by the reception committee on the ground that the views expressed in the speech would be unbearable to the conference. ये बाबा साहब ने पुस्तक के कवर पेज पर लिखा है, जो अपने आप में ही इस पुस्तक की एक प्रस्तावना है। साथियों, बाबा साहब के द्वारा यह भाषण प्रस्तावित नहीं किया जा सका, परंतु इसका प्रकाशन कराया गया और इसका पहला प्रकाशन 15 मई 1936 को हुआ, दूसरा प्रकाशन 1937 में और तीसरा प्रकाशन 1944 में बाबा साहब के जिंदा रहते हुआ और इसका अनेक भाषाओं में अनुवाद किया गया। साथियों, इस पुस्तक के कुल 26 खंड विभाजित हैं, 25 मुख्य खंड हैं और एक उपखंड है। जात पात तोड़क मंडल के सदस्यों के साथ पत्र व्यवहार को भी इसमें शामिल किया गया है। अध्यक्ष उद्बोधन एवं बाबा साहब के विचारों पर जो तकरार है उसको भी शामिल किया गया है और बाबा साहब ने जो स्पष्ट रूप से उनको कह दिया है कि वे सिंगल कोमा और डबल इन्वर्टेड कोमा भी नहीं हटाएंगे यदि वो उनको अध्यक्ष उद्बोधन के लिए बुलाते हैं। साथियों, तस्वीरों के साथ भी आप खंडों को समझते जाएं। इस पुस्तक का जो पहला खंड है उसका शीर्षक है और शीर्षक से ही आप समझ जाएंगे कि बाबा साहब क्या कहना चाह रहे हैं। मैं सम्मेलन के लिए दुर्भाग्यशाली अध्यक्ष क्यों हूँ? तो सम्मेलन के लिए दुर्भाग्यशाली अध्यक्ष, इसका मतलब ये जाति भेद वर्ण भेद की उस व्यवस्था को बताता है जिसमें चार वर्ण ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, Shudra और इससे बाहर जो चांडाल, मलेच्छ और निम्न जाति के या अवर्ण्य लोग थे जिनको छूना भी अपने आप में महापाप था। इस कारण बाबा साहब कह रहे हैं कि मैं उन लोगों के लिए दुर्भाग्यशाली अध्यक्ष था और इसलिए वो मुझे नहीं बुलाए। खैर, बहुत अच्छा हुआ। सबसे पहले वो मित्रों से क्षमा मांगते हैं इस खंड में कि उन्हें खेद है कि वे नहीं पहुंच पाए। धार्मिक हिंदुओं का जो दृष्टिकोण है उस दृष्टिकोण को अभिव्यक्त करते हैं कि जो Hindu सब एक हैं परंतु सब एक नहीं हैं, क्यों नहीं हैं, इसको बताया है। गांधी के सम्मान रखने की बात भी उन्होंने कही है और ये बताया है कि मैं अंबेडकर उनके बगीचे में एक जहरीले सांप के समान था और इस सांप को कौन बर्दाश्त कर सकता है। जब घर में नागपंचमी मनाते हैं तो दीवारों पर लकीरें खींचकर सांप की पूजा की जाती है, परंतु वही सांप जब घर में आता है तो सब लोग लाठी लेकर दौड़ पड़ते हैं। ठीक ऐसा ही मेरे साथ हुआ। वर्णों में, Ved ओं में लिखा हुआ है वर्णानाम ब्राह्मणों गुरु, वर्णों का मतलब यहाँ वर्ण व्यवस्था में, वैदिक व्यवस्था में है और उसमें लिखा हुआ है कि वर्णों के लिए, द्विज वर्ण के लिए केवल और केवल ब्राह्मण गुरु हो सकता है, Shudra गुरु नहीं हो सकता। और हम तो वर्ण व्यवस्था से भी बाहर हैं, तो गुरु होने का सवाल ही नहीं है। संत रामदास की शिक्षाओं में भी ये कहा गया है, अंत्यज और अछूत कभी भी गुरु या शिक्षक नहीं हो सकता। अवर्ण वक्ता के श्रोता सवर्ण कैसे हो सकते हैं? इन बातों को बाबा साहब ने खंड 1 में शामिल किया है। इसी के साथ सामाजिक सुधार की वजह से मंडल ने उन्हें बुलाया, ये भी उन्होंने अभिव्यक्त किया है। साथियों, खंड 1 अपने आप में Hindu धर्म की जो अवगुण की व्यवस्था है उसको अभिव्यक्त करता है। खंड 2 जिसका शीर्षक है राजनीतिक सुधार के लिए सामाजिक सुधार क्यों आवश्यक है। साथियों, राजनीतिक सुधार बनाम सामाजिक सुधार को इस खंड में बाबा साहब ने उठाया है और वो ये बताना चाह रहे हैं कि जो लोग राजनीतिक आज़ादी चाहते हैं वो लोग भारत में सामाजिक, धार्मिक, आध्यात्मिक गुलामी को बरकरार रखना चाहते हैं, क्योंकि हमारे लिए राजनीतिक गुलामी से ज़्यादा कठिन और मुक्ति न पाने वाली सामाजिक और धार्मिक गुलामी है, जिसके हम वर्षों बाद भी गुलाम रहेंगे। भारत में तो सामाजिक सुधार मोक्ष मार्ग का कठिन पथ है। बाबा साहब कहते हैं कि भारत में सोशल रिफॉर्म्स का मतलब है कि जिस तरह से मोक्ष पाने का एक कठिन मार्ग Ved ओं में बताया गया है, वैसे ही सामाजिक सुधार भी एक कठिनाइयों से भरा हुआ रास्ता है। सामाजिक सुधार बनाम राजनीतिक सुधार की लड़ाई है। हम देख सकते हैं कि पेशवाई शासन और अछूतों का निशानी जीवन, सड़क पर नहीं चलना, गले में काला डोरा पहनना, थूकने वाली हांडी रखना, क्योंकि थूकने से मिट्टी अपवित्र हो जाती है। उनके पद चिन्हों पर हिंदुओं के पैर पड़ने से वो उच्च जाति के हिंदुओं के वो अपशिष्ट हो जाते हैं, अशुद्ध हो जाते हैं। हालांकि वो Hindu सब एक हैं ऐसा कहते हैं, परंतु सब एक नहीं हैं। कमर में झाड़ू रखेंगे ताकि उनके पद चिन्ह साफ हो जाएं और कोई भी Hindu उनकी वजह से अपवित्र नहीं हो। मध्य भारत में बलाई, रैगर, वर्मा जाति को 8 फरमान जारी किए गए। 1928 का की घटना का उन्होंने जिक्र किया है, जो मध्य भारत में कहा गया कि यदि उन्हें उनके साथ रहना है उच्च जाति के हिंदुओं के साथ, तो उनके आदेशों की अनुपालना करनी होगी, जो अपने आप में बड़े विचित्र थे। गहने नहीं पहनना, नए कपड़े नहीं पहनना, पूरी धोती नहीं पहनना, ऊंची आवाज़ में नहीं बोलना, साफी नहीं पहनना, मूछें नहीं रखना, दाढ़ी बढ़ाकर नहीं रखना। जयपुर की चकवारा की घटना 1934 जिसका जिक्र किया गया कि मृत्युभोज किया गया और उसमें घी के पकवान बनाए गए। राजपूत समुदाय के द्वारा, ब्राह्मण समुदाय के द्वारा इसको नष्ट भ्रष्ट कर दिया गया और ये कहा गया कि घी में वो पकवान कैसे बना सकते हैं। गुजरात की घटना इत्यादि का बाबा साहब ने खंड 2 में जिक्र किया है। क्या ऐसी स्थिति में राजनीतिक शक्ति आवश्यक है? सामाजिक प्रश्न और राजनीतिक समस्या में गहरा संबंध है। सामाजिक एवं धार्मिक इतिहास में भी पूर्व आवश्यक शर्त बुद्ध और मोहम्मद और नानक ने के चिंतन में हम देख सकते हैं कि सामाजिक और धार्मिक क्रांति के लिए जब भी है राजनीतिक, वो उसके पहले हमें सामाजिक क्रांति और धार्मिक क्रांति की आवश्यकता है। साथियों, आज भी हम देख सकते हैं कि ये व्यवस्था को ज़्यादा बदली नहीं है। तमाम तरह के कानून और संविधान होने के बावजूद भी अवर्ण्य लोगों के साथ ऐसा व्यवहार आज की तारीख में भी 2023, 15 मई 2023 की हम बात कर रहे हैं, भारत के कहीं ना कहीं किसी न किसी कोने में अछूतों के साथ ऐसा ही दुर्व्यवहार आज भी जारी है। साथियों, बाबा साहब की पुस्तक का तीसरा खंड है और जिसका टाइटल है आर्थिक सुधार के लिए सामाजिक सुधार क्यों आवश्यक। बाबा साहब कह रहे हैं कि न केवल राजनीतिक सुधार के लिए सामाजिक सुधार आवश्यक है, अपितु आर्थिक सुधार के लिए भी जरूरी है। साम्यवादी दृष्टिकोण आर्थिक सुधारों पर बल देता है, परंतु Hindu सामाजिक व्यवस्था से उत्पन्न समस्याओं की उपेक्षा करता है। वे यूरोपियन साम्यवाद को भारत पर लादने की वकालत कर रहे हैं। क्यों लाखों करोड़ों लोग साधु महात्माओं की बात मानते हैं? लोग अंगूठी और छल्ला बेचकर काशी और मक्का की यात्रा करने जाते हैं। मजहब भारतीय इतिहास की बड़ी शक्ति रहा है। सामाजिक व्यवस्था सुधार के बिना आर्थिक सुधार संभव नहीं है और वर्ण भेद राक्षस के वध के बिना न तो राजनीतिक और न ही आर्थिक सुधार होगा। अर्थात वर्ण भेद को उन्होंने एक दैत्य कहा है और जब तक इस दैत्य की हत्या नहीं होगी भारत में न तो पॉलिटिकल रिफॉर्म्स हो सकता है और न ही इकोनॉमिक रिफॉर्म्स हो सकता है। बाबा साहब की जाति का अंत या समूल नाश पुस्तक के खंड 4 का टाइटल है। जाति विभाजन केवल श्रम विभाजन ही नहीं है, अपितु ये मजदूरों का भी विभाजन है, जिसको हम जाति विभाजन का मतलब कार्य आधारित विभाजन की बात करें, व्यवसाय आधारित विभाजन की बात कर रहे हैं। वह भारत में योग्यता नहीं अपितु जाति व्यवस्था जाति व्यवसाय का निर्धारण करती है। जाति प्रणाली हिंदुओं को व्यवसाय चुनने की स्वतंत्रता नहीं देती। जाति मजदूरों की श्रेणी और पसंदगी का सामाजिक विभाजन है। इसमें योग्यता, क्षमता और रुचि की कोई भूमिका नहीं है। जाति प्रणाली औद्योगिक सभ्यता की एक बड़ी बुराई है। वृक्ष अपने फल से पहचाना जाता है, ये बात हमें समझनी होगी और जाति व्यवस्था की बुराइयों को समझना होगा। खंड 5 का शीर्षक है जाति अस्तित्व विहीन प्रजाति शुद्धता का संरक्षण नहीं कर सकती है। जाति को नस्ल व खून की पवित्रता से भी जोड़ा गया है। यद्यपि मानव शास्त्री भंडारकर कहते हैं शताब्दियों के मिश्रण के कारण भारत में सब लोग विदेशी तत्व से मुक्त हो चुके हैं। साथियों, ये बाबा साहब के शब्द हैं, किताब के शब्द हैं। पूरी किताब आप पढ़ नहीं पाओगे, आपके पास समय नहीं होगा, सोशल मीडिया में आप बिजी होंगे, या जो अखबारों में लिखा जाता है या झूठे मूठे पत्रों में लिखा जाता है, ब्राह्मण पत्रकारिता में लिखा जाता है, या जो शिक्षक तथाकथित अम्बेडकरवादी शिक्षक जो आपको बता देते हैं या लोग बता देते हैं, आप उनमें विश्वास कर लेते होंगे। इस विश्वास को, इस अविश्वास को, इस धोखे को दूर करने के लिए ही मैं बाबा साहब के इन शब्दों को सामने लेकर आया हूँ। एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन कह सकते हैं कि ये प्रस्तावना है, जैसे संविधान की प्रस्तावना, ऐसे बाबा साहब की पुस्तक की प्रस्तावना है।
पंजाब के ब्राह्मण और बंगाल के ब्राह्मण अथवा चमार के बारे में बाबा साहब लिखते हैं कि आप देख सकते हो किन में ज़्यादा निकटता है। कश्मीर और बंगाल के ब्राह्मण मांसाहारी हैं, पंजाब और के ब्राह्मण मांसाहारी नहीं हैं। चमार, पंजाब के जो चमार और ब्राह्मण हैं उनमें ज़्यादा नज़दीकी है रेदर देन बंगाल Brahamin और पंजाब Brahamin. जाति नस्ली विभाजन का सीमांकन कभी भी नहीं करती है। जाति समान नस्ल के लोगों का सामाजिक विभाजन करती है, दूसरे लोगों का नहीं। अंतर्जातीय विवाह और अंतर्जातीय भोज की बाधा के रूप में जाति है। जाति किसी भी प्रकार से वैज्ञानिक उत्पत्ति का आधार नहीं है और न ही वैज्ञानिक स्वरूप में इसकी उत्पत्ति हुई है। पुस्तक का खंड 6 का शीर्षक है, जाति हिंदुओं को सच्चे समाज या राष्ट्र निर्माण से रोकती है। जाति कोई आर्थिक दक्षता का आधार नहीं है, परंतु इसने एक काम अच्छे से किया है, हिंदुओं को पूर्णतः असंगठित और नीति भ्रष्ट करने का कार्य। सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न ये जान लेना है कि Hindu व्यवस्था एक मिथ्या है, झूठ है और Hindu नाम ही विदेशी है, जिसका प्रयोग मुस्लिमों ने अपने से अलग पहचान के लिए यहाँ के निवासियों के लिए प्रयुक्त किया था। किसी भी संस्कृत साहित्य में इसका उल्लेख नहीं है। आदर्श Hindu वह है जो चूहे की भांति अपने ही बिल में घुसा रहे और दूसरों से किसी प्रकार का संबंध नहीं रखे। समाजशास्त्र की परिभाषा में जाति की चेतना कहलाती है, इसलिए Hindu एक राष्ट्र कभी नहीं कहला सकता। हिंदुओं का एक समाज कोरी कल्पना है, क्योंकि केवल भौतिक रूप से जमीन पर होने से कोई एक समाज नहीं बनता है, अपितु समाज एक संस्कृति का प्रसार है। समाज के लोगों के लिए साझेदारी जीवन समाज होता है। पुस्तक का खंड 7 का शीर्षक है, असामाजिकता की भावना जाति व्यवस्था की सबसे बुरी विशेषता है। Anti social spirit. Hindu अक्सर समाज विरोधी भावना का आरोप अन्य समूहों पर लगाते हैं, पर आसानी से ये भूल जाते हैं कि यह तो उनकी व्यवस्था का अंतर्निहित गुण है, बाहर से नहीं आया है। पूरा साहित्य भरा पड़ा है जिसमें एक मंत्र से एक जाति आनंदित होकर दूसरी जाति से घृणा करती उसको हीन बताती है। सह्याद्री खंड ऐसा ये कुख्यात ब्राह्मण शास्त्र है। ये सामाजिकता विरोधी भावना केवल जाति तक ही सीमित नहीं है, अपितु इसने उपजातियों यानी गोत्र व्यवस्था जैसे एससी में 1700, एसटी में 800 और ओबीसी में 3500 से अधिक जाति उपजातियां हैं। आपसी संबंधों में इस और भी गहरा और जहरीला बना दिया है, जैसे गोलक ब्राह्मण, चितपावन ब्राह्मण, करड़ा ब्राह्मण, देवरूखा ब्राह्मण, नीच या बुरा ब्राह्मण। ब्राह्मण व गैर ब्राह्मण अपने व्यक्तिगत एवं स्वार्थी आदर्शों के लिए कार्य करते हैं। जाति का अस्तित्व और जाति की चेतना अपने इतिहास को अपने आप में ही समेटे हुई है। सब लोग जातिबद्ध हैं। खंड 8 का शीर्षक है, जाति व्यवस्था आदिम जनजातियों के उत्थान और समावेश को रोकती है। हजारों वर्षों पुरानी सभ्यता की डींग मारने वाले Hindu देश में असभ्य व जंगली जातियां कैसे हो सकती हैं? उनका अपराधिकर वर्गीकरण किया गया जयराम पेशा कानून की तरह।
यद्यपि वो कहते हैं सब Hindu हैं, परंतु सब Hindu नहीं। हिंदुओं को इसके लिए कभी भी लज्जा और शर्म नहीं आई, वो बेशर्म हैं कि उनके धर्म में लोग सभ्य क्यों नहीं बने। Hindu का सारा जीवन वर्ण या जात पात को बचाने का चिंतित उद्योग मात्र है, वह उसके लिए बहुमूल्य वस्तु है। वह उन लोगों को सभ्य कैसे बना सकता है? वह वैदिक युग के घृणित अनार्यों के अपभ्रंश आदिवासियों से कैसे जुड़ सकता है? क्योंकि उन्हें अपना बनाना है, Hindu बनाने का मतलब है उन्हें अपनाना। उनको असभ्य और जंगली बनाए रखने का एक ही कारण है, वो कारण है वर्ण भेद, जाति भेद, जो उन्हें सभ्य बनाने से रोकता है। खंड 9 का शीर्षक है साथियों, निम्न जातियों को निम्न स्तर पर बनाए रखना उच्च जातियों की एक साजिश है। साथियों, इसकी स्पीड कम करके यूट्यूब पर आप आसानी से सुन सकते हैं। व्याख्यान ज़्यादा लंबा नहीं हो, आपके पास समय नहीं होगा, आप बोरियत हो जाएंगे, इसलिए मैं थोड़ा जल्दी से इसे पढ़ रहा हूँ। लेकिन ये वही शब्द हैं जो बाबा साहब ने पुस्तक में यूज़ किए हैं। उच्च जातियों ने जानबूझकर नीची जातियों के हिंदुओं को उनके सांस्कृतिक समतल स्तर पर पहुंचने से रोकने का एक यत्न किया है। महाराष्ट्र के सोनारों की नमस्कार प्रथा और पाठारों की विधवा प्रथा एक बड़ा या पर्याप्त उदाहरण है। साथियों, महाराष्ट्र के सोनारों की नमस्कार प्रथा उन्होंने ब्राह्मणों से अपनाई। पूरी धोती पहनना, पूरी लांग की धोती पहनना और एक दूसरे से नमस्कार करना। जब ब्राह्मणों को ये पता लगा तो उन्होंने पेशवाओं से इस प्रथा पर प्रतिबंध लगा दिया और ऐसे करने वाले सोनारों को दंडित करना शुरू कर दिया। दूसरा, पाठारों में विधवा प्रथा थी, ब्राह्मणों में विधवा पुनर्विवाह प्रथा नहीं थी। जितनी सती प्रथा है वो ब्राह्मणों की देन है और उन्हीं व्यवस्थाओं में उन लोगों ने उसको जलाकर देवी बनाया, जो मानवीय निकृष्टता और नीचता और दुष्ट Hindu धर्म होने का सबसे बड़ा प्रतीक है। पाठारों की विधवा प्रथा जब उन्होंने ब्राह्मणों की तरह अपनाई तो इस पर प्रतिबंध लगाया गया और ये कहा गया कि वे विधवा विवाह प्रतिषेध नहीं कर सकते। साथियों, ये बाबा साहब के समय की बात है। मुस्लिमों व ईसाइयों के प्रति नफरत फैलाने का कार्य इनको सबसे अच्छा जमता है। मुस्लिम यदि निर्दय थे तो मैं कहता हूँ Hindu नीच, और नीचता निर्दयता से भी बुरी चीज है, क्योंकि वो केवल पक्षी और पशुओं को काट कर लाते थे, लेकिन ये उन लोगों को मानव ही नहीं मानते, उनको इंसानों को ही जानवर मानते हैं Hindu धर्म के कारण। खंड 10 इस पुस्तक का कहता है, जाति Hindu धर्म को मिशनरी धर्म होने से रोकती है। मिशनरी यानी प्रचारक। पहले Hindu धर्म एक प्रचारक या मिशनरी धर्म था, परंतु वह अब नहीं रहा, इसीलिए शायद वह इतना फैला था। वर्ण और जाति भेद के आगमन के बाद ये प्रचारक धर्म नहीं रहा। दूसरे धर्म से आने वालों को Hindu धर्म में किस स्थान पर रखे, यानी जब आर्य आए तब ये वर्ण और जाति भेद नहीं था, बाद में इन्होंने वर्ण भेद बनाया, कर्म आधारित जन्म आधारित और उसके बाद जातियां और उपजातियां बांटते चले गए डिवाइड एंड रूल पॉलिसी के तहत। दूसरे धर्म से आने वालों को Hindu धर्म में कौन सा स्थान देंगे, बहुत बड़ा प्रश्न है। तो धर्म परिवर्तन कैसे हो? वर्ण अथवा जाति कोई कब्र नहीं है जिसमें सब लोग समा जाएं या उनको फिट कर दिया जाए। सब लोगों के लिए उच्च वर्ण और उच्च जाति नहीं है, ये जन्म से तय होती है। जाति जन्म से तय होती है तो फिर Hindu हैरान क्यों न हो कि उनका जन्म एक नीच जाति में हुआ है या उच्च जाति में हुआ है। शुद्धि आंदोलन हिंदुओं की एक मूर्खता है और ये व्यर्थ चेष्टा है। आने वाले वाले का कोई समावेशन Hindu धर्म में नहीं है। इस पुस्तक का खंड 11, जिसका शीर्षक है जाति हिंदुओं में पारस्परिक सहयोग, विश्वास एवं भ्रातृत्व या बंधुत्व की भावना को रोकती है। शुद्धि के कारणों ने Hindu संगठन को निम्न स्तर पर कमजोर कर रखा है। उसके मन में कायरता और भीरुता दूर नहीं होती है। कुछ समय पहले पूर्व महामहिम राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा दक्षिण भारत के मंदिर की यात्रा की गई, जिसके बाद उनकी यात्रा के बाद उस मंदिर को गंगा जल से पवित्र किया गया। पूरी यह निम्न जाति समुदाय और अवर्ण के गाल पर सीधा सीधा तमाचा है। 2021 की यह घटना है। मुस्लिम व सिख में वीरता और संगठन की शक्ति कहाँ से आती है? हिंदुओं को ये सोचना चाहिए। Hindu अकेला है, जाति ने उसे अकेला कर रखा है। वह उनकी तरह का विश्वास कहाँ से लाए कि वह अकेला है पर अकेला नहीं रहूंगा। Hindu में सामाजिक बंधन होने से वह दब्बू और भीरू बना रहता है। वह अन्याय के खिलाफ बोलता नहीं है, अपनी जाति से बंधा रहता है, कायर और नीचता का व्यवहार भी करता है। Hindu अभिमान से कहते हैं कि वे सहिष्णु और उदार हैं, परंतु ये तो अवगुण हैं जिन्हें अत्याचार को सहना, सहिष्णु यानी कि अन्याय करो तो चुपचाप सहन करते रहेंगे, और उदार यानी कि वो उदासीन बने रहेंगे। ये वास्तव में दुर्गुण हैं जिनको लोगों ने गुण मान रखा है। खंड 12 का शीर्षक है जाति सभी सुधारों को रोकने वाला शक्तिशाली हथियार है, यानी कि बैरियर है रिफॉर्म्स में। सुधार व्यक्तिगत स्वतंत्रता और समूहों के बीच एक तकरार है, उसको अभिव्यक्त करता है। जाति समूह के नियमों को तोड़ने का दोषी जाति से बहिष्कृत होता है। नीची जाति का व्यक्ति अंतर्जातीय विवाह या भोज करने पर जाति से बहिष्कृत कर दिया जाता है। व्यक्ति सामाजिक प्राणी है और जाति उसकी सामाजिकता की मजबूरी का फायदा उठाने के लिए हमेशा तैयार रहती है। आज भी लोगों को जाति से बाहर किया जा रहा है। जाति एक समाज सुधारक को दंडित करने का, उसकी जिंदगी को नरक बनाने का, उसे सताने का, जाति से बहिष्कृत के घृणित कार्य करने का और उसके सुधारों की हत्या करने का सबसे बड़ा और शक्तिशाली हथियार रही है और आज भी है। इसीलिए सामाजिक सुधारों की गति बड़ी मंद है। खंड 13 का शीर्षक है जाति जनभावना, जनमत व दान की भावना को नष्ट करती है। साथियों, हिंदुओं की नैतिकता पर जाति का प्रभाव सदैव निंदनीय है। Hindu की जनता उसकी जाति है, जाति की वजह से वो वोट बैंक है, जनता है, भीड़ है। उत्तरदायित्व, उसकी वफादारी, उसका सदाचार, उसकी नैतिकता, उसके द्वारा दिया जाने वाला दान और उसके द्वारा रखी जाने वाली सहानुभूति जातियों से बंधी हुई है। इंसानियत से उसका कोई लेना देना नहीं है, चाहे वो उच्च जाति हो, निम्न जाति हो, कॉन्स्टिट्यूशनल लैंग्वेज में शेड्यूल Caste, दलित हो, पिछड़े हो, अनुसूचित जनजाति हो या ब्राह्मण हो, सब का उत्तरदायित्व अपनी जाति से बना हुआ है, अपनी जाति के प्रति वफादारी से है। वो अपनी जाति के प्रति अच्छे हैं, अपनी जाति के प्रति नैतिकता रखते हैं, अपनी जाति के लिए दान करते हैं, अपनी जाति से सहानुभूति रखते हैं। इंसानियत से उनका कोई लेना देना नहीं है। यहाँ योग्य, गुणवान और अन्य जाति के व्यक्ति के लिए कोई जगह नहीं है। जाति के अलावा व्यक्ति के गुणों की प्रशंसा करने की शक्ति हिंदुओं में हो ही नहीं सकती है। क्या हिंदुओं ने अपनी जाति के लिए देशद्रोह नहीं किया है? सोचने वाला प्रश्न है। उन्होंने कई बार ऐसा किया है। जाति बड़ी है कि देश बड़ा है। खंड 14 का शीर्षक है मेरा आदर्श समाज स्वतंत्रता, समता और बंधुता पर आधारित है। आदर्श समाज गतिशील व प्रगतिशील होना चाहिए। बाबा साहब कहते हैं, क्या स्वाधीनता पर कोई आपत्ति हो सकती है? वे कहते हैं, क्या समानता पर कोई आपत्ति हो सकती है? वे कहते हैं, क्या बंधुत्व पर कोई आपत्ति हो सकती है? साथियों, इन तीनों को ही अगर आप व्यक्ति के जन्म, परण, विवाह यानी मृत्यु से संबंधित कार्यकलाप से जोड़कर देखोगे तो आपको मालूम होगा कि स्वाधीनता का महत्व क्या है, समानता का महत्व क्या है और भाईचारे का सही अर्थ क्या होता है। Hindu सब एक हैं तो क्या सब Hindu भाई हैं? नहीं, सब Hindu भाई नहीं हैं तो सब Hindu दुश्मन हैं, शत्रु हैं, फिर सब Hindu कैसे हैं? नहीं हो सकते। साथियों, इस पुस्तक का खंड 15 का शीर्षक है आर्य समाज का चातुर्वर्ण्य जाति पुरातन स्वरूप की निरंतरता है। आर्य समाज सुधारकों का आदर्श सामाजिक संगठन चतुर्वर्ण व्यवस्था के सिद्धांत की अनुपालना से सुधार करने का समर्थक है। वह चाहता है कि जो 4000 भारतीयों की जातियां हैं उनके स्थान पर केवल 4 ही वर्ण रह जाएं, 4 की संख्या वो चाहता है। आर्य समाजी भिन्न पहचान को क्यों बरकरार रखना चाहते हैं कि कोई ब्राह्मण है, कोई क्षत्रिय है, कोई वैश्य है, कोई Shudra है, कोई अछूत है, सब भारतीय क्यों नहीं हैं? ये पहचान ब्राह्मण क्यों नहीं चाहते हैं? कोई भी सुधार विद्यमान अवधारणा से, उसकी भावनाओं से, मानसिक अभिवृत्तियों से, मेंटल एटीट्यूड से जुड़ा होता है, उसमें परिवर्तन से जुड़ा होता है। ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, Shudra, ये नाम प्रत्येक Hindu के दिमाग में निश्चित एवं स्थिर धारणा से जुड़ा हुआ है, जो कि जन्म आधारित पद सोपानी धारणा है। टाइपिंग के लिए मैं माफी चाहता हूँ।
साथियों, इस पुस्तक का खंड 16, जिसका शीर्षक है चातुर्वर्ण्य के सामने असंभाव्य व्यवहारिक समस्याएं हैं। यह व्यवस्था जाति प्रणाली से भी अधिक हानिकारक, अव्यवहारिक एवं विफल साबित हुई है। जाति में अंतर्निहित सिद्धांत वर्ण व्यवस्था के सिद्धांत से मौलिक रूप से भिन्न और उसके विरोधी हैं। कैसे जन्म के आधार पर किसी को उच्च व किसी को नीच या निम्न स्थान पर काबिज किया जा सकता है, और कैसे 4000 से अधिक जन्म आधारित जातियों को समाप्त करके आर्य समाज चार वर्णों को स्थापित करेगा, क्या ये संभव है? वर्ण व्यवस्था के दंड सिद्धांत के बिना क्या वर्ण व्यवस्था को संभव बनाया जा सकेगा? क्योंकि इसके बिना रामायण के राम के द्वारा आदिवासी शंबुक की हत्या को जायज नहीं ठहराया जा सकेगा। रामराज चतुर्वर्ण व्यवस्था पर आधारित राज, आजकल रामराज्य की बात है, रामराज्य का मतलब है चतुर्वर्ण व्यवस्था पर आधारित हिंदुओं का राज्य, उच्च जाति के हिंदुओं का राज, और बाकी Shudra उसके गुलाम, दास, मानसिक गुलाम और मसल्स पावर। इसे बनाए रखने के लिए शंबुक की हत्या करना क्षत्रिय का कर्तव्य था। मैं कहता हूं कि राम के द्वारा शंबुक को मारना जायज था, क्योंकि यह क्षत्रिय का कर्तव्य था, वर्ण व्यवस्था ऐसा कहती है। इसलिए ही Manusmiriti में शूद्रों के लिए Ved का उच्चारण करने पर और सुनने पर जीभ काटने और कान में पिघला हुआ सीसा डालने का दंड का सिद्धांत है। राम राज्य इसी का प्रतिबिंब है। खंड 17 का शीर्षक है चतुर्वर्ण शूद्रों के लिए एक पतित प्रणाली है। साथियों, बाबा साहब कह रहे हैं कि चार वर्ण जिसे कहा जाता है, जिसमें एससी और एसटी तो शामिल है ही नहीं, ओबीसी जो क्लास है वह उसमें शामिल है। हालांकि फूले ने एससी एसटी को अति Shudra और ओबीसी को शूद्रों के रूप में शामिल किया है। बाबा साहब कह रहे हैं कि वर्णों के बाहर अवर्ण उनको तो कहीं शामिल करने की आवश्यकता ही नहीं है, अपितु शूद्रों को भी अगर शामिल किया जाए तो वह द्विज में शामिल नहीं है। वर्णाक्रम में Shudra के पास द्विज की सेवा करने के अलावा कोई विकल्प नहीं है। It means OBC is the muscles power of Dvij, यानी कि वह केवल उसकी जयकार करेगा, कावड़ लाएगा, यात्रा करेगा, जयकारे लगाएगा, रामायण कराएगा, हवन पाठ कराएगा, हनुमान चालीसा करेगा, लड़ेगा झगड़ेगा मुसलमानों से, अन्य लोगों से, ताकत दिखाएगा, बजरंग दल, तमाम तरह की। उसका मतलब है कि वह एक दास है और जैसे दासता के रूप में कार्य किया गया वानर राज के द्वारा, वैसे ही शूद्रों का एक ही कर्तव्य है कि वे ब्राह्मण, वैश्य और क्षत्रियों के गुलाम रहें, उनके पैर धोएं, उनकी जय जयकार करें, उनके दलों के गुलाम रहें और उनके बाहर कुछ नहीं सोचें। तर्क शक्ति का शून्य है, मूर्खता का प्रतीक है। Shudra के हितों की रक्षा कर का कोई उपाय है नहीं है। शिक्षा के अभाव में क्या वर्ण आपस में समन्वयकारी होंगे? शिक्षा द्विज के अलावा शूद्रों के लिए नहीं है। तो अनपढ़ Shudra जयकार करें, दरिया उठाएं, और संगठन चलाएं। ये द्विज व Shudra के बीच मौलिक मालिक और नौकर वाली दासता नहीं है, विचार करना है। सामाजिक न्याय क्या जिंदा रह सकता है वर्ण व्यवस्था में? नहीं रह सकता। सामाजिक क्रांति होने पर क्या होगा? क्रांति होगी भी नहीं होगा तो फिर द्विज का क्या होगा? मौर्य शासन के अलावा भारतीय इतिहास में कोई भी शूद्रों के लिए अच्छा शासन नहीं रहा है। आज़ादी के बाद भी यही स्थिति होने वाली होगी। बाबा साहब ने उस समय ऐसा लिखा था। साथियों, इस पुस्तक का खंड 18 और उस खंड का शीर्षक है चतुर्वर्ण Ved ओं जितनी पुरानी व्यवस्था है। चतुर्वर्ण को आप नवीन व्यवस्था नहीं है, अपितु यह Ved ओं की व्यवस्था है। Ved धार्मिक पवित्रता के ग्रंथ हैं। स्मृति, पुराण, श्रुति, रामायण, महाभारत, तमाम तरह की जिनको Shudra पवित्र मानते हैं और उनके सुनने से ही उनके जीवन का उद्धार हो जाता है। हालांकि पैरों में पड़े हुए गुलामों का आज तक कभी उद्धार नहीं हुआ है। कितनी बार ब्राह्मणों ने क्षत्रियों का वध किया, नरसंहार किया, कितनी ही बार क्षत्रियों ने ब्राह्मणों का सर्वनाश कर दिया, परंतु फिर भी ब्राह्मण और क्षत्रिय वर्ण आज भी जिंदा हैं। इसके प्रसंग महाभारत और पुराणों में भरे पड़े हैं। ये कैसे संभव है, जब सबको मार ही दिया तो अब वो जिंदा कैसे हैं, वो वंश कैसे रह सकते हैं? ब्राह्मण क्षत्रियों के लिए और क्षत्रिय ब्राह्मणों के लिए आंख की किरकिरी रहे हैं। भागवत में बताया गया है कि कृष्ण ने धार्मिक ध्येय के लिए अवतार लिया है और ये ध्येय क्या था? क्षत्रियों का सर्वनाश करना, कौरवों को पांडवों से लड़ाना, पांडवों को कौरवों से लड़ाना और आपस में लड़ाकर इनका सर्वनाश कर देना। वर्णों में शत्रुता की जन्मदात्री को फिर कैसे आर्य समाजी इसकी पुनर्स्थापना करने की बात कह सकते हैं? साथियों, थोड़ा सा सोचने और चिंतन विचार करने वाली बात है। खैर, बाबा साहब का जो चिंतन था वो तो अपने आप में ही एक मौलिक और उत्कृष्ट चिंतन था, परंतु बाबा साहब को पढ़ने से हमारे में भी कुछ चिंतन आए, ऐसी मैं उम्मीद करता हूँ। तथाकथित अम्बेडकरवादियों में ऐसा चिंतन नहीं है और ना आने वाला है। गैर हिंदुओं में जाति समान स्थिति में नहीं है, वे तुम्हारे बिना हैं, अन्यों के लिए वे उनके साथ नहीं हैं, पर उनके बिना भी नहीं है। ये सोचने वाली बात है। जातीय हिंदुओं की सशस्त्र तटस्थता है और वे एक बड़े जातीय समूह का प्रतिनिधित्व करते हैं जिसको Shudra कहा गया है, ओबीसी कहा गया है, जो मुसलमानों, सिखों और ईसाइयों का उदाहरण देकर अपने आप को तसल्ली दे देते हैं, लेकिन उन्हें नहीं मालूम हिंदुओं और गैर हिंदुओं में जाति प्रणाली एकदम विपरीत है। जो जातीय व्यवस्था मुस्लिमों, सिखों में, ईसाइयों में है, वह हिंदुओं जैसी जाति व्यवस्था नहीं है। जातिगत विघटन के प्रतिकार में हिंदुओं के पास उसको एकीकृत करने वाली कोई शक्ति नहीं है, परंतु गैर हिंदुओं में सामाजिक बंधन के जैविक तत्वों की भरमार पड़ी है, यानी कि वो एक दूसरे में संगठन में एक रहते हैं, एक आवाज़ पर मुसलमान आ जाते हैं, एक आवाज़ पर सिख आ जाते हैं, एक आवाज़ पर ईसाई आ जाते हैं, पर एक आवाज़ पर Hindu नहीं आते हैं, क्योंकि धर्म और जाति ने उन्हें अलग अलग बांट रखा है। राधा कृष्ण ने Hindu सभ्यता के चिरकाल का बखान किया है, बड़े विद्वान हैं, लोग उनकी बात मानते, परंतु सत्य ये है कि जीवित रहना ही जीवित होने का प्रमाण है। फिर ये क्या बात आप बता रहे हो कि सारी सभ्यताएं मिट गई लेकिन भारतीय सभ्यता हिंदुओं की सभ्यता बनी हुई है? मूर्खता की बात है। जिंदा हैं लोग, यही जीवित होने का प्रमाण है, परंतु जीवन की गुणवत्ता कैसी है ये मायने रखती है, ये राधा कृष्ण को दिखाई नहीं देता। साथियों, इस पुस्तक का खंड 20 ये कहता है कि जाति प्रणाली के समूल नाश की कुंजी शास्त्रों को नकारने में है। कई बार आपने सुना होगा कि बाबा साहब ने आखिरकार जाति प्रथा या वर्ण भेद का अंत कैसे बताया। जो सुना है आपने वैसा नहीं है, जो आपने अखबारों में पढ़ा है, अम्बेडकर तथाकथित अम्बेडकरवादियों से सुना है, ब्राह्मण शिक्षकों से सुना है, कुछ अन्य लोगों से सुना है, ऐसा नहीं है। उसको आज आपको मैं बताता हूं क्या लिखा है। जाति प्रणाली के समूल नाश की कुंजी Hindu शास्त्रों को नकारने में है, यानी कि जाति की उत्पत्ति धर्म में है। जाति को मिटाने से जाति कभी नहीं जाने वाली है। जाति के अंत का मतलब है हिंदुओं के ग्रंथों का अंत, उनकी अस्वीकृति, उनकी स्वीकृति को नकार देना, जिसके बाद आप अंतर्जातीय विवाह, अंतर्जातीय भोज अपने आप स्वाभाविक रूप से करो तो यह जाति प्रणाली का समूल नाश है। धर्म का नाश करना जाति प्रणाली का नाश है। मेरी राय में इसमें कोई संदेह नहीं है कि सामाजिक व्यवस्था को बदले आप बहुत कम प्रगति प्राप्त कर सकते हो अगर उसको बदलते नहीं हो। जातिवाद की नींव पर न तो कोई समाज बना है, न कोई राष्ट्र बना है, न ही नैतिकता की कोई मंजिल हो सकती है। अगर होती भी है तो वह बालू की भीत होती है जो बिखर जाती है। एकमात्र विचारणीय प्रश्न और महत्वपूर्ण प्रश्न हमारे लिए यह है कि Hindu सामाजिक व्यवस्था में सुधार कैसे लाया जाए। बाबा साहब इतना सब कुछ होने के बाद भी वो सोच रहे हैं कि Hindu सामाजिक व्यवस्था में सुधार लाया जाना चाहिए। जाति को कैसे खत्म किया जाए? जाति तोड़ने के असली उपायों में से एक उपाय है अंतर्जातीय विवाह। जाति कोई दीवार नहीं है जिसे हम धक्का मारकर गिरा दें। यह Hindu धर्म की पवित्र मान्यताओं और हठधर्मिता के विरुद्ध एक कदम है, एक धारणा है, एक मन की अवस्था है, यह राष्ट्रीय परिवर्तन है। जाति की धारणा का जन्मदाता धर्म है। असली दुश्मन जाति नहीं, असली दुश्मन धर्म ग्रंथ हैं जो जाति की शिक्षा देते हैं। शास्त्रों की पवित्रता में विश्वास को नष्ट करना ही इसका एकमात्र समाधान है। इसमें बाद में वह स्वयं अंतर्जातीय भोज विवाह करेगा। तो साथियों, बाबा साहब ने अंतर्जातीय विवाह को जाति व्यवस्था का समूल नाश नहीं बताया है। ये मूर्खतापूर्ण बातों में आप नहीं आए। असली बात यह है कि शास्त्रों की पवित्रता में विश्वास को नष्ट किया जाए, यही जातिवाद का समूल नाश करने का एकमात्र उपाय है। क्योंकि अंतर्जातीय विवाह में तो आप देख सकते हो कि जो अनुसूचित जाति है वही अनुसूचित जातियों के उपजातियों में विवाह नहीं करती है, तो फिर उच्च जाति और निम्न जाति के विवाह से बदलाव की हमें कल्पना भी नहीं करनी चाहिए। ऐसे ही आदिवासियों की जो जनजातियां हैं वो अपने आपस में ही विवाह नहीं करते। इसको साफ शब्दों में कहूं, गांव के शब्दों में, रोटी और बेटी का संबंध। तो फिर आप SC, ST और Brahamin और उच्च जाति के अंतरजातीय विवाह और भोज से आप जाति व्यवस्था कैसे नष्ट करोगे? ये तो एक मूर्खता का ही कदम है। असली जो बीज है जाति का वो शास्त्रों में है, धर्म में है। साथियों, गुरु नानक और बुद्ध की तरह आपको डिसीजन लेना होगा, स्टैंड लेना होगा, निर्णय लेना होगा कि शास्त्र सही हैं कि गलत हैं। गलत हैं तो उनको नकारना होगा। इनके नकारने में ही जाति व्यवस्था और वर्ण भेद का अंत है, अन्यथा इसका अंत नहीं हो सकता। इस पुस्तक का खंड 21, जिसका शीर्षक है जाति व्यवस्था का आंतरिक सुधार असंभव है। साथियों, इन खंडों में ब्रीफ में मैंने आपके सामने यहाँ प्रस्तुत कर रहा हूँ। जाति व्यवस्था का आंतरिक सुधार असंभव है जब तक शास्त्रों को नकारा नहीं जाएगा। एससी की जो 1700 जातियां हैं, अनुसूचित समुदाय, हालांकि वो एक समुदाय के रूप में बाबा साहब को अपना प्रतिनिधि मानते हैं, लेकिन उन मूर्खों को ये नहीं मालूम कि बाबा साहब की जो जाति है वो महार जाति थी, और महार जाति की एक जाति की आप स्थिति देखेंगे तो अलग है। तो क्या महार जाति के साथ रैगर, चमार, हरिजन, बलाई, बुनकर और खटीक और बैरवा क्या रोटी बेटी का संबंध कर सकते हैं? नहीं कर सकते। तो फिर वो बाबा साहब को किस तरह से अपना प्रतिनिधि मान रहे हैं? ऐसा करके तो वो बाबा साहब को एक जातीय समुदाय के दायरे में संकीर्ण कर रहे हैं। उन्होंने ठेका ले लिया है। बाबा साहब ठेका प्रणाली के कभी समर्थक नहीं थे। अगर गांधी को सब लोग पढ़ाते हैं और वो जातीय दायरे से बाहर हैं, वो केवल बनियाओं के लिए नहीं, वैश्य वर्ण के लिए नहीं है, केवल ब्राह्मण वर्ण तक सीमित नहीं है। वो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, Shudra और चांडाल, मलेच्छ, अवर्ण्य लोगों में पढ़ाए जाते हैं। फिर क्यों बाबा साहब को एक जाति तक संकीर्णता के दायरे में लाया गया? ऊपर वालों ने लाया समझ में आता है, लेकिन उसके समुदाय वालों ने लाया ये भी समझ में नहीं आता। और आदिवासी या शेड्यूल्ड ट्राइब्स जिनकी एक अलग ही बात है, तो क्या जाति व्यवस्था का आंतरिक सुधार संभव है? बाबा साहब कहते हैं असंभव है। आप बाबा साहब के समुदाय से हैं और रामायण पाठ करते हैं, आप बाबा साहब के समुदाय से हैं, गाड़ियों का मुहूर्त करते हैं, बाबा साहब के समुदाय से हैं, आपका ये मानना है बाबा साहब का समुदाय भारत का समुदाय है, लेकिन आपने उसको एक दायरे में बांधा है, तो क्या आप मकान का मुहूर्त, क्या बच्चे का नाम, क्या बच्चे का विवाह, क्या गाड़ी लेना खरीदना, क्या मोक्ष, ये सब अगर आप Hindu शास्त्रों के अनुसार करते हो तो आप बाबा साहब के असली और सबसे बड़े और घातक दुश्मन हो, जो बाबा साहब के नाम से फायदा तो लेना जानते हो, लेकिन देश के लोगों को फायदा पहुंचाना आपके ज़मीर में नहीं है। इसलिए बाबा साहब ने कहा है जाति व्यवस्था का आंतरिक सुधार असंभव है जब तक शास्त्रों को नकारा नहीं जाएगा।
विभिन्न स्वरूपों में सुधार संभव है, परंतु धर्म जनित जातियों में कदापि नहीं है। धर्म आधारित जातियों में सुधार का बात कदापि संभव नहीं है। इसीलिए खंड 22 का शीर्षक है सामाजिक सुधार व इसकी अपील तार्किकता के बिना व्यर्थ है। ये हमें समझना होगा कि अगर हम सोशल रिफॉर्म्स चाहते हैं तो हमारी जो रैशनलिटी है अगर वह नहीं है तो ये व्यर्थ है। अगर बैरवा खटीक से खटीक, हरिजन से हरिजन, वेस हरिजन, महार से महार, अन्य जो ऐसी की 1700 जातियां हैं उन जातियों में आपस में रोटी बेटी का संबंध नहीं कर सकते, तो रैशनलिटी और बाबा साहब के फॉलोअर्स होने का तो सवाल ही नहीं है। इनको मैं तथाकथित अम्बेडकरवादी कहता हूं, जो अम्बेडकर का फायदा लेते हैं लेकिन अम्बेडकर का बहुत बड़ा नुकसान करते हैं। बाबा साहब ने कहा है कि जाति उन्मूलन के लिए आप जरूर प्रयास करना, मेरे तरीके से नहीं तो आपके तरीके से करना। आप अपनी ही जाति या गोत्र में व्यवस्थित कुछ उपजातियों तक सीमित होकर विवाह संस्कार करेंगे तो ये तो बाबा साहब के गाल पर तमाचा है। और ये एससी समुदाय, शेड्यूल Caste के लोग, एसटी शेड्यूल ट्राइब्स के लोग और ओबीसी के लोग सबसे ज़्यादा बाबा साहब को नुकसान पहुंचा रहे हैं। बहुजन जिनको कहा जाता है, तो बहुजन बाबा साहब को जाने समझें तभी तो बाबा साहब की शिक्षाओं का अनुपालना करेंगे, और वही कोशिश मैं कर रहा हूँ। तो जब तक रैशनलिटी नहीं होगी, तार्किकता नहीं होगी, आप बाबा साहब को नहीं समझ सकते, उनके सिद्धांतों को नहीं समझ सकते। साथियों, बाबा साहब कहते हैं Ved, स्मृति, रामायण, महाभारत, पुराण आदि धर्मशास्त्रों में विवेकशीलता, तार्किकता का प्रतिषेध है, यानी कि आप प्रश्न नहीं पूछ सकते। ब्राह्मणिकल आइडियोलॉजी में प्रश्न नहीं पूछा जा सकता, आपको केवल स्वीकार करना, केवल सुनना है। अगर आप रामायण का पाठ करा रहे हैं तो आप प्रश्न पूछेंगे? नहीं पूछ सकते। आप केवल सुन सकते हो, श्रोता होने का आपको अधिकार है। और अगर आप श्रोता हो तो फिर बाबा साहब के सिद्धांतों को पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। बाबा साहब की मूर्ति पर केवल माल्यार्पण करने से या जन्म दिवस पर और महापरिनिर्वाण दिवस पर अगर आप जयंतियां मना के संतुष्ट होना चाहते हो तो वो एक आपका अलग मुद्दा है, लेकिन इससे भला होने वाला नहीं है। खंड 23 का शीर्षक है जाति के विनाश से धर्म के सच्चे सिद्धांत नष्ट नहीं होंगे। हमें एक्चुअली जाति का विनाश नहीं करना, बाबा साहब करें जाति का विनाश का मतलब धर्म का विनाश, और धर्म का विनाश का मतलब है कि Hindu धर्म के शास्त्रों के जो सिद्धांत हैं उन सिद्धांतों को, नियमों को नष्ट करना है, सिद्धांतों को नहीं। बाबा साहब कहते सिद्धांत और नियम अलग होते हैं। Hindu धर्म सिद्धांतों पर आधारित नहीं, नियमों पर आधारित है। जो नियम बताता है उसके अनुसार काम करो, और उसके अनुसार वह नहीं करते हो तो प्रतिषेध करता है। इन नियमों को बदला जाए, इन नियमों को नष्ट किया जाए, सच्चे सिद्धांतों का नष्ट नहीं होगे अपितु नियम नष्ट होंगे, और नियम पुराने हो जाते हैं, उनको बदलना जरूरी है। बाबा साहब कहते हैं Hindu धर्म कोई सिद्धांत नहीं है, अपितु ये नियमों की अनुपालना और प्रतिषेध है। यही Hindu धर्म है। पुराना कानून हो गया जिसे बदलना जरूरी है, बदला जाना चाहिए, बहुत से परिवर्तन समय के अनुसार होने चाहिए।
खंड 24 का शीर्षक है, एक सच्चा पुजारी योग्यता के आधार पर नियुक्त होना चाहिए, आनुवांशिकता के आधार पर नहीं। बाबा साहब कहते हैं जैसे अन्य राज्य के कार्मिक परीक्षा दे के पास होते हैं, उत्तीर्ण होते हैं और फिर काम करते हैं राज्य की सेवा में, ऐसे पुजारियों को भी राज्य का नौकर या सेवक होना चाहिए। उनको भी एक परीक्षा देनी चाहिए और उस परीक्षा के बाद, इसका मतलब योग्य व्यक्ति ही पूजा करे, कोई अयोग्य मूर्ख व्यक्ति कैसे पूजा कर सकता है। जो लोग अपने आप को Hindu होने का दावा करते हैं उन्हें राज्य द्वारा आयोजित परीक्षा के आधार पर पुजारी होने का अवसर मिले। अगर लोग कहते हैं कि हम Hindu हैं, तो क्या आप Hindu हो तो क्या मंदिर में पुजारी हो सकते हो? अगर आप नहीं हो सकते तो आप Hindu नहीं हो, आप झूठे Hindu हो। आप Hindu नहीं, Hindu के अर्थ काले लुटेरे हो, आप गुलाम हो, आप दास हो, आप जयकारे करने वाले हो। समस्त पुजारी व मंदिर राज्य के कानूनों के अधीन होने चाहिए। अगर आप पुजारी बन सकते हो, सब Hindu, इसका मतलब है कि Hindu में भेदभाव नहीं, सब एक हैं, कोई भी पुजारी बन सकता है, कोई भी पूजा कर सकता है जिसमें योग्यता हो, योग्यता को आधार पर। अगर ऐसा नहीं है तो आपको एक पल सोचना चाहिए कि क्या आप Hindu हैं। एक मरे हुए शरीर में पुराना जीवन प्रवेश नहीं कर सकता है। बाबा साहब कहते हैं कि ये पुराने शास्त्र, धर्म ग्रंथ, स्मृति, Manusmiriti, ये सब मरे हुए शरीर हैं, इनमें नया जीवन नहीं हो सकता। इनको नकारना होगा, नए शरीर में नया नया व्यवस्था स्थापित करनी होगी, Hindu धर्म में नया सुधार करना होगा, नियमों में परिवर्तन करना होगा अगर Hindu धर्म की प्रगति हम चाहते हैं। बाबा साहब कह रहे हैं खंड 25 में, यदि Hindu समाज को प्रगति करनी है तो इसकी परंपराओं को विकसित होना चाहिए। इसकी परंपराओं का जो नियम है कि ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, Shudra और जाति व्यवस्था, उनमें आपको बदलाव करना होगा। जन्म, विवाह और मृत्यु संस्कार की जो परंपराएं हैं उनको सभी लोग निष्पादित करा सकते हैं, ये परंपरा आपको बदलनी होगी। Hindu धर्म के उत्थान के लिए चार बातें बाबा साहब ने कही हैं जो बड़ी ही महत्वपूर्ण है अगर Hindu उत्थान चाहते हैं। नियमों में बदलाव होना ही चाहिए, जो व्यवस्था भेदभाव पर आधारित है उसका अंत होना ही चाहिए। वर्ण और जाति उसका पूर्णतः अंत होना चाहिए और उपजातियों का भी अंत होना चाहिए। पुस्तक का अंतिम खंड और अध्याय 26 है और जिसका शीर्षक है साथियों बहुत ही महत्वपूर्ण है और आज 15 मई 2023 है, लगभग 97 साल पहले इस पुस्तक का प्रकाशन हुआ था। मैं अपने आप को सौभाग्यशाली मानता हूँ कि मेरे माता पिता ने मुझे इस कदर बनाया पढ़ने लिखने के कि मैं बाबा साहब के उन सिद्धांतों को, उन पुस्तकों को पढ़ पाता हूँ और उससे भी ज़्यादा सौभाग्यशाली अपने आप को मानता हूँ कि मैं उनके विचारों को इस मेरे YouTube channel के माध्यम से उन लोगों तक पहुँचा पा रहा हूँ। मुझे नहीं मालूम कितने लोगों तक ये विचार पहुँचेंगे, लेकिन अगर मैं एक व्यक्ति तक भी बाबा साहब के सच्चे और अच्छे विचार पहुँचा सकूँ तो ये मेरे जीवन का सफल उद्देश्य होगा। बाबा साहब लिखते हैं, संघर्ष तुम्हारा है, मैंने अब Hindu धर्म छोड़ने का फैसला किया है। बाबा साहब ने कह दिया है जो स्ट्रगल है फॉर you, तुम्हारे लिए है।
जाति हिंदुओं की सांस है और इस सांस ने सबको दूषित कर दिया है। स्वराज में आप पूरे देश को साथ लेकर लड़ते हो आज़ादी में, राजनीतिक आज़ादी में, परंतु इस युद्ध में जो सामाजिक युद्ध है, धार्मिक युद्ध है, आध्यात्मिक युद्ध है, सांस्कृतिक युद्ध है, तुम्हें अपने लोगों के साथ ही लड़ना होता है और ये उससे भयानक युद्ध है। इसे जीतना बहुत जरूरी है। तो साथियों, ये था बाबा साहब का चिंतन। किताब घर के पिटारे में दूसरी पुस्तक जो ब्राह्मणी वर्ण धर्म की जाति भेद की व्यवस्था पर और तथाकथित अंबेडकर वादियों पर, जो अपने आप को अंबेडकर फॉलोअर्स मानते हैं, बड़े गर्व से कहते हैं बाबा साहब उनके भगवान हैं, लेकिन ऐसे भगवान जिसका पाली भाषा में इच्छाओं का अंत करने वाला, विनाश करने वाला, उस भगवान के सिद्धांतों को समझना, उनके बारे में पढ़ना और उनके सिद्धांतों पर अमल करना। बाबा साहब कह रहे हैं कि आपका तरीका अलग हो सकता है, परंतु मेरी भावना का ख्याल रखें। विशेष रूप से अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग से मेरी अपील है कि वे बहुजन नायकों के मूल सिद्धांतों को पढ़ें, गुने, पढ़ाएं, समझाएं और उनका प्रचार प्रसार करें तथा अपने जीवन में जितना छोटे से छोटा भी कोई कदम हो सकता है वह कदम उठाएं। निसंदेह हम बाबा साहब को इस विरासत को आगे लेकर जाएंगे। किताब घर का पिटारा यहीं बंद होता है और तीसरी पुस्तक के साथ हम जल्द मिलेंगे। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।